ऑलवेज welcome साथियों, Digital class हमेशा आपके साथ। इंजीनियरों, अपनी रेफ्रिजरेशन एंड air-conditioning की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। जिस तरह से mechanicalengineering की और सीरीज कंप्लीट अवेलेबल है साथियों आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, इसी तरह से इस सीरीज के भी सारा कंटेंट्स पीडीएफ फॉर्मेट में आपको नोट्सों के रूप में अवेलेबल रहेगा। इन नोट्सों का इस्तेमाल आप गेट, बीटेक, एएमआई या स्टेट, आरआरबी या एसएससी, जेई, एई के एग्जामिनेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। डिप्लोमा लेवल के, टेक्निकल लेवल के एग्जामिनेशन में भी इनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अपनी Generalknowledge की भी सीरीज कंप्लीट है साथियों, आप प्लेलिस्ट चेक करें, वहां पर आपको सारा कंटेंट पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल रहेगा। आपका टाइम सेव करने के लिए इन नोट्सों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, चाहे तो फोटो कॉपी कराकर इन्हें रख सकते हैं। कोई भी टॉपिक समझ नहीं आता है तो फुल वीडियो सॉल्यूशन आपके लिए अवेलेबल है। टॉपिक का नाम सर्च करें बाई Digital class तो आपको फुल कंटेंट अवेलेबल रहेगा, फुल वीडियो सॉल्यूशन अवेलेबल मिलेगा। यहाँ पर हम आरएसी स्टार्ट कर चुके हैं साथियों, तो बेसिक चीज़ें चल रही हैं अपनी बिल्कुल लो लेवल से। इससे पहले आपको बताया जा चुका है साथियों, यहाँ पर आने से पहले आप थर्मोडायनेमिक्स की सीरीज कंप्लीट कर कर आएँ, क्योंकि उसका बहुत सारा उपयोग यहाँ पर होता है। एप्लीकेशन पार्ट है, आरएसी है जो आप स्टडी करते हैं साथियों। Internal energy concept come into picture from first law of thermodynamics. आपने इंटरनल एनर्जी पढ़ा था साथियों पिछली सीरीज में, तो उसमें ये कॉन्सेप्ट आता कहाँ से है साथियों? फर्स्ट लॉ से आता है थर्मोडायनेमिक्स के। यदि बात की जाए क्लोज सिस्टम की, क्लोज सिस्टम क्या होता है साथियों? Mass transfer zero, mass transfer नहीं होता है तो ये क्लोज सिस्टम बनता है साथियों। No change in macro energy, और क्योंकि उसमें से मास फ्लो नहीं हो रहा है साथियों, ना आ रहा है ना जा रहा है, तो इसलिए मैक्रो एनर्जी में उसमें भी कोई चेंज नहीं होता है। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स क्या होता है साथियों? क्लोज सिस्टम के लिए यदि हम लगाएं तो हीट किसके बराबर होती है साथियों? वर्क और इंटरनल एनर्जी में चेंज आ रहा है उसके बराबर होती है। Q is equal to W plus del U के बराबर। अब इसे यदि इस प्रकार से आप डेरिवेटिव फॉर्म में लिखना चाहें साथियों, या तो आप डेल्टा इस प्रकार लिख सकते हैं या डी को इस प्रकार से कट कर लगा सकते हैं इसको। ऐसा क्यों करते हैं ये भी जानेंगे। अभी आप देख लीजिए साथियों, इसको फॉर्मेट में डेरिवेटिव फॉर्म में किस प्रकार लिखा जा सकता है। Del Q is equal to del W is equal to D U, इस प्रकार से इसे आप लिख सकते हैं, या फिर आप इसे इस प्रकार से लिख सकते हैं del Q is equal to del W plus D U, इस प्रकार से। ये साथियों Exact differential या Inexact differential के लिए इस डी फॉर्मेट का इस्तेमाल किया जाता है। यदि कोई फंक्शन, यहाँ आप देख रहे हैं साथियों Exact differential है, तो उसके लिए Exact differential के लिए स्मॉल डी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। Inexact differential के लिए इनमें से किसी भी डेल का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। अब ये भी साथियों हम थर्मोडायनेमिक्स में कवर कर चुके हैं, Exact या Inexact differential किस प्रकार से होते हैं साथियों। यहाँ भी आप देख लीजिए इनको किस प्रकार से आप फॉर्मेट में रख सकते हैं। मान लेते हैं साथियों z is equal to function of x y, ये z साथियों x और y का फंक्शन है, तो इसका differential करेंगे साथियों। आप differential किस प्रकार लिख सकते हैं इसका, d z is equal to dough divided by z sorry doh z divided by doh x, इस प्रकार इसे आप डो बोल सकते हैं साथियों। इस प्रकार से इसे बनाया जाता है। ये पार्शियल डिफरेंशियल का साइन आपने देखा होगा, पार्शियल डिफरेंशिएशन इस प्रकार से हम करते हैं। तो यहाँ पर doh z divided by doh x, अब इसको आप मल्टीप्लाई करते हैं डी एक्स है। फिर इसी प्रकार साथियों doh z divided by doh y और फिर डी वाई, इस प्रकार से साथियों इसका डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, क्योंकि पार्शियल डिफरेंशिएशन होगा, अलग अलग वेरिएबल पर यह डिपेंड कर रहा है एक्स वाई पर। अब इसको इस प्रकार लिख सकते हैं साथियों इस फॉर्मेट को, यहाँ पर इसको एम इसको एन, तो d z is equal to m d x plus n d y, इस प्रकार से आप इसे लिख सकते हैं। अब इसको Exact और Inexact डिफरेंशियल जांच करने के लिए किस प्रकार से लिखते हैं साथियों, x is equal to constant हो, एक्स को आप कांस्टेंट मानते हैं साथियों, doh m divided by doh y इस प्रकार से लिखते हैं, और ये value doh n divided by doh x के बराबर हो जाती है। यहाँ पर एक्स कांस्टेंट है साथियों और इधर वाई कांस्टेंट है। तो अब साथियों यदि ये वैल्यू इक्वल आती है तो ये कौन सा होगा, Exact डिफरेंशियल होता है, जो कि एक पॉइंट फंक्शन होता है। आगे जाकर कहीं आवश्यकता पड़ेगी तो और डिटेल में जानेंगे। यदि ये इक्वल नहीं होता है, साइन इस प्रकार से आता है, तो वो फंक्शन होगा, वो क्या होगा साथियों, इन Inexact डिफरेंशियल होगा, जो कि पाथ फंक्शन होगा। इस प्रकार से Exact डिफरेंशियल और Inexact डिफरेंशियल में आप अंतर करते आ रहे हैं, या फिर यदि कहीं आपको आवश्यकता पड़ती है तो इस प्रकार से आप अंतर पता कर सकते हैं, किस प्रकार से Exact डिफरेंशियल होगा, किस प्रकार से Inexact डिफरेंशियल होता है। अब साथियों ये रूल रेगुलेशन कहाँ से आ रहे हैं, किस प्रकार से रिलेशन ड्राइव किए जा रहे हैं, इनमें आप बारीकी से डिटेल में जाना चाहते हैं साथियों, डेप्थ में जाना चाहते हैं, तो आपको थर्मोडायनेमिक्स की सीरीज कंप्लीट करनी होगी, जो कि आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं Basic Thermodynamics की सीरीज कंप्लीट मिलेगी साथियों, और सारा कंटेंट आपको चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्सों के रूप में भी अवेलेबल रहेगा। सीरीज आप देखें, आपको सारा कंटेंट इस प्रकार से अवेलेबल रहेगा। इसमें किस प्रकार से कौन सा रिलेशन है, कौन सा रूल रेगुलेशन किस प्रकार से आ रहा है, किस प्रकार से डेरिवेशन की जाएगी, किस प्रकार से आप कोई फार्मूला ड्राइव कर कर लेकर आ सकते हैं, ये सब डिटेल में कवर कराया जा चुका है। इन्हें बार बार कराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इतना टाइम कंज्यूम करने के लिए किसी के पास टाइम है या नहीं है, या कहा जाए ऑलरेडी ये कॉन्सेप्ट आपको आते हैं तो बार बार इन्हें ड्राइव करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, रिवीजन के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आप देखते रहें कितने सारे कॉन्सेप्ट हैं साथियों, बाकी कितने डेप्थ में कराए जा चुके हैं, किस प्रकार से कौन सा रिलेशन आता है, ये सब आपको डिटेल स्टडी करने के लिए अवेलेबल रहेगा। और यदि आप नोट्सों से पढ़ लेते हैं तो और अच्छी बात है। यदि कहीं भी आपको प्रॉब्लम आती है तो इन सभी के आपके लिए वीडियो सॉल्यूशन अवेलेबल हैं। सीरीज़ आप देखें और एंजॉय करते रहें। कोई भी प्रॉब्लम आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों, कमेंट बॉक्स आपका इंतजार करता रहेगा। कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में रहेंगी, वीडियो डिस्क्रिप्शन चेक करें, किसी प्रकार से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आप चाहें तो ग्रुप में भी जुड़कर या डायरेक्ट जो अपना Digital class का ग्रुप रहेगा वहाँ पर अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा इन सभी का। अभी बेसिक चल रहा है साथियों, एक दो वीडियो ऐसी आएंगी आपको जो बार बार आपको बताएंगी इस प्रकार से आपको थर्मोडायनेमिक्स कवर करके आना है। उसके बाद हम फिर थर्मोडायनेमिक्स कंटिन्यू करेंगे यहाँ से।
ये पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए सीरीज़ की स्टार्टिंग वीडियोस देखें साथियों, उसके बाद 10-20 वीडियोस के अंतराल में आपको नेक्स्ट पीडीएफ लिंक मिलती जाएगी। इस प्रकार से आप सारा कंटेंट डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।